Hello everyone, welcome to this session of Indian history. और आज का हमारा टॉपिक है महाजनपद, जिसमें मैं आप लोग के साथ में दोस्तों मगध भी डिस्कशन करूंगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं और आप सभी लोग यार इस सेशन को लाइक करेंगे और शेयर भी जरूर करेंगे। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो ये मेरा सोशल मीडिया के हैंडल है, आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो। अब गाइस हम लोग बात करेंगे महाजनपद। तो ये दो वर्ड से मिलकर के बना है, महा प्लस जनपद। तो महा का मतलब होता है ग्रेट, बड़ा, और जनपद का मतलब होता है स्टेट या फिर आप बोल सकते हो किंगडम। तो हम लोग दोस्तों पढ़ने वाले बड़े बड़े राज्यों के बारे में, बहुत बड़े बड़े किंगडम के बारे में, ठीक है। और आपको मैं बताना चाहूंगा, जब हम लोग वैदिक एज पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि 600 बीसी का समय जो है आते आते हमारे कंट्री में 16 बड़े बड़े स्टेट थे, 16 ग्रेट स्टेट थे, जिनको कहा गया था 16 महाजनपद, है ना। तो यही मैं आप लोग के साथ में आज डिस्कशन करने वाला हूं। तो दोस्तों जो सिक्स सेंचुरी बीसी का जो टाइम है, इस समय इंडिया में एग्जिस्ट करते थे षोडशा महाजनपद। षोडशा संस्कृत का वर्ड है जिसका मतलब होता है 16, यानी हमारे देश में 16 महाजनपद एग्जिस्ट करते थे, यानी कि किंगडम। अब अगर दोस्तों लोग बात करेंगे किंगडम है तो मतलब ये अर्बन एज है और इंडिया का सेकेंड अर्बन एज है, क्योंकि जो फर्स्ट अर्बन एज है वो क्या है आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन। अब एक क्वेश्चन आता है कि जो महाजनपद है 16 के 16, उनका जो लिस्ट है, उनके जो नाम है, जैसे कि आप लोग ये देख सकते हो, ये जो नाम है ये आपको बुद्धिस्ट टेक्स्ट में जिसमें मिलते हैं उसका नाम क्या है, तो दोस्तों उसका नाम है अंगुत्तर निकाय। और अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए जैन टेक्स्ट में भी मिलते हैं उसका नाम क्या है, भगवती सूत्र। मतलब भगवती सूत्र और अंगुत्तर निकाय दोनों में ही आपको 16 के 16 जो स्टेट है उनके नाम आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि 16 के 16 महाजनपद के नेम आपको देखने को मिलेंगे। ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है। बस आप लोग क्या करो दोस्तों, मुझे सुनो, ठीक है, और आप जो एमसीक्यू लगाओगे ना तो क्वेश्चन आपके अपने आप बनते जाएंगे, इतना मैं आपको गारंटी के साथ में बोल सकता हूँ। अब ये लिस्ट है, अब इसमें सारे के सारे आपको याद नहीं करने, कुछ ही याद करने जो मैं आप लोग के साथ में गाइस अगर हम बात करेंगे तो डिस्कशन करेंगे। फिलहाल मैं आप लोग को बताना चाहूँ, कुछ लोग आप लोग यहाँ पे देखो, जैसे कि एक आपको गंधार दिख रहा है, एक आपको अश्माका दिख रहा है या फिर अशाका दिख रहा है। इसके बारे में इतना याद रखो, अश्माका या फिर असाका एक मात्र ऐसा महाजनपद है दोस्तों जो कहाँ पर है, साउथ इंडिया में। इसके अलावा एक भी हम लोग बात करेंगे तो आपसे अगर क्वेश्चन आ जाए कि भाई महाजनपद क्या साउथ इंडिया में, तो आंसर हो जाएगा नहीं, सिर्फ एक, कौन सा, असाका या फिर अस्माका, ठीक। और उसमें भी अगर मैं दोस्तों बात करूंगा ये आपको कहाँ पर मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा महाराष्ट्र में, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आप लोग यहाँ पे मगध देख सकते हो, काशी देख सकते हो, मल्ल देख सकते हो, ये वज्जी है, ठीक है, वज्जी है। अंग देख सकते हो आप लोग यहाँ पे, ठीक। मत्स्य देखो, ये अवंती बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। कुरु आप देख सकते हो यहाँ पे, कौशल बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो ये नेम है। और प्रेजेंट में दोस्तों लोग बात करेंगे ये कौन से एरिया में, यहाँ पर मैंने आपके लिए साइड में लिख दिया है, ठीक। पर आपको ये सब याद नहीं करना, जो याद करना है वो मैं आपको समझा रहा हूँ। पर हाँ, एक आइडिया हो जाता है कि भाई कौन सी जगह पे है तो अच्छा हो जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ किसके बारे में दोस्तों, कौशल, ये ईस्टर्न यूपी में है, ठीक है ना। वत्स ये कहाँ पर है, इलाहाबाद। पर बात करूँ तो दोनों ना इलाहाबाद के पास पास में, दोनों ही, ठीक है, इस तरीके से।
चलिए अब अगर मैं बात कर लेता हूँ ये वैशाली, ये कहाँ पर है दोस्तों? ये बिहार में है, ठीक है। जो मगध है तो ये आज का जो मॉडर्न डे बिहार है वहाँ से शुरू हुआ था मगध। मतलब मगध पहले जब हुआ था ना तो देखो छोटा सा एक स्टेट था, मतलब सोलह में एक था, लेकिन बाद में यही मगध जो है ना पूरे इंडिया को कैप्चर कर लेता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसमें जिसमें जिसमें मैंने अंडरलाइन कर लिया वो हम लोग को बहुत अच्छे से ध्यान देना है। जैसे कि मगध दोस्तों, तो मगध की कैपिटल थी राजगीर, और क्योंकि जो राजगीर है दोस्तों ये चारों तरफ से पहाड़ियों से घिरा हुआ है तो इसी को गिरिवज्र भी कहा जाता है। तो इसकी जो पहले कैपिटल थी, स्टार्टिंग में कैपिटल थी वो राजगीर थी, बाद में दोस्तों कैपिटल शिफ्ट होकर के पाटलिपुत्र हो गई, और यही पाटलिपुत्र आज की डेट में दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? पटना के नाम से जाना जाता है। देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों, अगला आप लोग कौशल याद रख सकते हो। कौशल की कैपिटल थी श्रावस्ती, और आपको याद होगा कि गौतम बुद्ध जी ने अपने मैक्सिमम सरमन जो है दोस्तों वो यहीं पर दिए थे, है ना, मैंने आपको बताया था। तो जो श्रावस्ती है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा भाई? अभी मैं आप लोगों से बात करूँ तो यूपी में देखने को मिलेगा, ठीक। अगला दोस्तों आप याद रखो कुरु, कुरु मतलब इंद्रप्रस्थ, और हम दोस्तों बात करेंगे इंद्रप्रस्थ ही कुछ और नहीं है, ये बेसिकली हम लोग बात करें किसके बारे में, दिल्ली के बारे में बात करें। तो जितनी बातें मैं आपसे डिस्कशन कर रहा हूँ सभी हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला दोस्तों क्वेश्चन आता है, अवंती का पुराना नाम क्या है या फिर अवंती की कैपिटल क्या है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो उज्जैन, है ना। और ये अवंती जो है ये कौन से रीजन में पड़ता है दोस्तों? तो ये आपके मालवा रीजन में पड़ता है, मालवा प्लेट्यू, मालवा पठार, है ना। यानी कि हम बात करेंगे तो आप बोल सकते हो बेसिकली मध्य प्रदेश। देन अस्माका या फिर असाका, इसी कैपिटल है पोटन या फिर पोटिला या फिर प्रतिष्ठान। और ये बात करेंगे कहाँ पर, महाराष्ट्र। तो साउथ इंडिया से बात करेंगे तो सिर्फ एक ही ऐसा स्टेट है जो कि आप बोल सकते हो महाजनपद में था। मल्ल, मल्ल इसलिए याद रखो दोस्तों क्योंकि यहीं पर महापरिनिर्वाण हुआ था, है कि नहीं। गौतम बुद्ध जी ने बात करेंगे तो यहीं पर अपनी बात करेंगे तो जो शरीर को त्याग दिया था कुशीनगर, याद होगा आप लोग को। बाद में इसकी कैपिटल हाटक हो जाएगी किसकी, मल्ल की। अंग की चंपा है। काशी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, काशी की कैपिटल थी वाराणसी, और आप जानते हो ये ओल्डेस्ट लिविंग सिटी है, काफी इंपॉर्टेंट है। गंधार आज की डेट में कहाँ पर, अफगानिस्तान, और इसकी कैपिटल हुआ करती थी तक्षशिला, ठीक है। आगे मैं इसके बारे में भी और बात करूंगा, पर फिलहाल आप लोग ये याद रखो कि वर्ल्ड का ओल्डेस्ट रिपब्लिक जो है वो कौन है, तो वो है दोस्तों वैशाली। ज़्यादातर ऑप्शन में देता है, तो अगर वैशाली ऑप्शन में नहीं देगा तो क्या देगा, वज्जी, क्योंकि वज्जी की कैपिटल ये क्या है, वैशाली। और दोस्तों जो तक्षशिला है तो यहाँ पर दोस्तों याद रखना जो भरत थे ना रामायण में, जो भरत थे उनके बात करें दोस्तों एक बेटा था दोस्तों तक्ष, है ना, उन्हीं के नाम पे तक्षशिला यूनिवर्सिटी बनाई गई थी। तो ऐसा बोलते हैं कि जो राजा भरत है उन्होंने ही तक्षशिला को बनाया था। तो इतनी बातें आप लोग याद रखना जहां जहां पे अंडरलाइन है, बाकी सोलह के सोलह रटने की जरूरत नहीं है, आपके काम का है नहीं। अब दोस्तों यहाँ पर हुआ क्या, मैं आप लोग के साथ में वो बात करता हूँ। देखो यहाँ पे हुआ क्या कि ये जो आप देख रहे हो ये मगध, ठीक है ना, यहीं से ऐसा बढ़ता हुआ बढ़ता हुआ बढ़ता हुआ क्या करेगा, पूरे देश में फैल जाएगा। मतलब क्या हो जाएगा, हमको सिर्फ क्या पढ़ना है डिटेल में, मगध पढ़ना है, बाकी के सारे के सारे इसी के अंडर में आ जाएंगे, ठीक है ना। तो एक एक करके कुछ नहीं पढ़ना है, मैं जितना पढ़ा रहा हूँ बस उतना पढ़ो। मगध आप पढ़ोगे और मगध ही सब कुछ कवर कर लेगा। तो महाजनपद सोलह थे, जिसमें से क्या होगा भाई, मगध जो है ये लोग बहुत होशियार निकले और ये बाकी पंद्रह को भी एक एक करके कैप्चर कर लेंगे। तो हम लोग क्या पढ़ते हैं भाई, मगध पढ़ते हैं। अब मगध में दोस्तों एक एक करके कितनी डायनेस्टी आई है, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आए तो सिक्स डायनेस्टी है, और इसको मैंने लाइन से लिख भी दिया है। और इसके याद करने का एक ट्रिक भी है क्या, जैसे कि हम लोग बात करें दोस्तों तो एक तो हो जाता है हरि साई नाथ मेरे शिरडी के, हरि साई नाथ मेरे शिरडी के। तो हरि से हो जाएगा हरियंका डायनेस्टी, साई से हो जाएगा शिशुनाग, नाथ से हो जाएगा नंदा, मेरे से हो जाएगा मौर्य, शिरडी से हो जाएगा शुंग और के से हो जाएगा कनवा। हरि साई नाथ मेरे शिरडी के। इसके अलावा एक और लोग जो है करते हैं वो कौन सी है, जैसे कि हम लोग बात करेंगे हसीन, ये देख रहे हो हसीन, हसीन बोल देते हैं इसको, एस एच आई भी है ना यहाँ पे, सपोज कर लो मैं यहाँ पे बात कर दूँ, या फिर हसीना बोल देते हैं लोग, हसीन, हसीना, या फिर आप बोल सकते हो हसीन माशुका, है ना। इस तरीके से भी आप लोग याद रख सकते हो, हसीना माशुका। तो हरियक, शिशुनाग, नंद, मौर्य, शुंगा, कनवा, जो भी आपकी श्रद्धा भक्ति हो वो वाला आप याद कर लो। चलो अब दोस्तों हम एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे हरियक डायनेस्टी। देखो सबसे पहला क्वेश्चन हो जाएगा मगध का फाउंडर कौन था, तो दोस्तों वही फाउंडर होगा मगध का जो कि फर्स्ट डायनेस्टी का फाउंडर होगा। मतलब समझ रहे हो, पहले यहाँ पे हरियंका डायनेस्टी ने रूल किया, फिर हरियंका वालों को हरा करके शिशुनाग वाले आ गए, फिर शिशुनाग वालों को हरा करके नंदा लोग आ गए। तो इस प्रकार से एक एक डायनेस्टी आएगी। तो जब हम लोग बात करेंगे जो पहला डायनेस्टी, जो पहला वंश है उसका नाम ही क्या है, हरियंका डायनेस्टी। तो ये लोग मगध में रूल करना स्टार्ट करेंगे और इनका फाउंडर कौन था दोस्तों, बिंबिसार। याद रखना यहाँ पे बिंदुसार नहीं लिखा, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बिंबिसार। तो Bimbisara was the founder of Haryanka dynasty as well as Magadha empire, ठीक। और मगध जो है स्टार्टिंग में दोस्तों कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो मॉडर्न डे बिहार से, लेकिन धीरे धीरे यही पूरा मगध पूरे भारत को कैप्चर कर लेगा। अब दोस्तों बात करेंगे इसकी कैपिटल क्या है। इसकी कैपिटल थी गिरिवज्र, या इसी को राजगीर या फिर राजगृह भी बोलते हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैं बताना चाहूँगा आपको, यहाँ पर अगर आप लोग मगध देखोगे तो ये आपको दोस्तों यहाँ पे राजगृह देखने को मिल रहा है, इसी को राजगीर के नाम से भी जाना जाएगा। ये इनकी पहले कैपिटल थी और बाद में दोस्तों इनकी कैपिटल ये यहाँ पर आ गई, ये हो जाएगा आपका पाटलिपुत्र। ये देखो ऊपर लिख दिया इसको, ये यहाँ पे पाटलिपुत्र, जो हम लोग दोस्तों बात करेंगे आगे जा करके पटना कहलाएगा। तो मेरे ख्याल से पॉइंट एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो इसकी जो कैपिटल थी दोस्तों राजगीर या फिर गिरिवज्र थी स्टार्टिंग में। आगे जा करके जो आपकी पाटलिपुत्र होगी मैं आपको आगे समझाऊंगा, पर पहले ये याद रखो। और ये बनाया क्यों था, क्योंकि पहाड़ों से घिरा हुआ था तो ये सेफ था। अब दोस्तों एक क्वेश्चन आता है, इसके जो कोर्ट का फिजिशियन था उसका नाम था जीवक, और उसने एक बार उपचार किया था, यानी कि ट्रीटमेंट किया था किसका, गौतम बुद्ध का। ये भी क्वेश्चन आता है कि गौतम बुद्ध का उपचार करने के लिए किसने अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बिंबिसार। यानी कि आप बोल सकते हो गौतम बुद्ध के टाइम पीरियड पे भी बिंबिसार था, है कि नहीं। आगे दोस्तों हम बात करेंगे जो बिंबिसार है इसको इसी के सन ने क्या किया, पहले जेल में डाला फिर मार दिया, और इसके बेटे का नाम क्या था, अजातशत्रु। तो Bimbisara was killed by his own son name Ajatashatru. तो ये पॉइंट भी आपने यहाँ पे ध्यान में रख लेना है। तो यहाँ पे क्या क्या रखना है भाई, इसके कोर्ट का फिजिशियन जीवक है, इसकी कैपिटल थी राजगीर या फिर गिरिवज्र, ठीक है। He was the founder of Haryanka as well as आप बोल सकते हो Magadh एम्पायर, और इसको मारने वाला इसी का बेटा था अजातशत्रु। तो अब अब हम लोग बात करें अजातशत्रु ने अपने पापा जी को मार दिया। अब पप्पा को जब इसने मार दिया तो इसको लोगों ने कहा पितृहंता। पितृहंता मतलब किलर ऑफ फादर आप बोल सकते हो, है ना, पिता को मारने वाला। अब इसका आप लोग ट्रांसलेशन मत कर देना, ये जैसे मैंने बोला किलर ऑफ फादर नहीं बोल देना, ये एक टाइटल है। तो आपसे क्वेश्चन आएगा भाई पितृहंता का टाइटल किसे दिया गया, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अजातशत्रु। क्योंकि पूरे भारत में ऐसा पहली बार हो रहा था कि भाई किसी बेटे ने अपने बोल सकते हो सिंहासन के लिए अपने ही पिता की हत्या कर दी थी। अब दोस्तों इसने स्पॉन्सर की थी फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल, याद है मैंने आप लोग को कराया था, तो अगेन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो देखो गौतम बुद्ध जी का जो महापरिनिर्वाण था वो भी 483 बीसी में हुआ था। तो अगर हम बात करें जो गौतम बुद्ध थे वो किसके समकालीन थे, किसके कंटेम्प्रेरी थे, तो दो किंग के नाम आएंगे। एक तो दोस्तों बिंदुसार भी हो जाएगा और दूसरा हम बात करेंगे तो अजातशत्रु, क्योंकि इन्होंने इसका उपचार करवाया था बिंदुसार ने। और देखो जो अजातशत्रु के समय में इनकी महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी कि इनका डेथ हुआ था। अब अजातशत्रु ने दोस्तों एक बहुत ही लंबी बैटल लड़ी थी, किसके खिलाफ, लिच्छावियों के खिलाफ। और इसमें इसने दो हथियारों का आप बोल सकते हो इस्तेमाल किया गया था, वेपन्स का इस्तेमाल किया था, और उन वेपन के नाम थे रथ मुसल और महाशिला कंटक। अब दोस्तों जो साउथ इंडियन लोग हैं ना, आप देख सकते हो जो उन्होंने बाहुबली मूवी बनाई तो उन लोगों ने ये सब यहीं से लिया था। याद है ना आपको जो रथ मुसल, ये देखो दिख रहा होगा आपको, इसको बोलते हैं रथ मुसल, और ये महाशिला कंटक। तो आप समझ सकते हो ये कितने साल पुराना जो है बाहुबली मूवी में इन लोगों ने लिया। तो लिच्छावियों के अगेंस्ट में इसने रथ मुसल और महाशिला कंटक का इस्तेमाल किया। अब अजातशत्रु के बाद आएगा उसका बेटा, और इसका नाम होगा दोस्तों उदयन। क्या नाम होगा, उदयन। हालांकि उदयन ने भी अपने पापा को मारा था, ये भी आपको याद रखना है। अजातशत्रु को भी किसने मारा था भाई, उदयन ने। मतलब जो आप अपने पापा के साथ करोगे आपका बेटा आपके साथ करेगा, लेकिन इसको पितृहंता नहीं कहते, क्योंकि पितृहंता का तो टाइटल ऑलरेडी अजातशत्रु को दिया जा चुका था, ठीक। अब उदयन ने क्या किया, कैपिटल चेंज की और इसने पाटलिपुत्र को स्टैब्लिश किया। तो अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि भाई पाटलिपुत्र को किसने बसाया, तो पाटलिपुत्र को बसाने वाला था उदयन। उदय मतलब आप बोल सकते हो किसी चीज की शुरुआत भी आप बोल सकते हो एक तरीके से, तो पाटलिपुत्र का उदय किया था उदयन ने। उसके अलावा दोस्तों इस डायनेस्टी में और कुछ खास है नहीं, और जो इसका लास्ट किंग हो जाएगा इस डायनेस्टी का, उसका नाम है नागदासक, जो आज तक एग्जाम में नहीं आया। और नागदासक को दोस्तों मारने वाला कौन था, शिशुनाग। शिशुनाग इसी का सेनापति था जिसने नागदासक को मार दिया। तो मतलब अपने सेनापति के द्वारा ही नागदासक मारा गया। तो अब दोस्तों शिशुनाग राजा बन जाएगा और शिशुनाग जो है वो कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करेगा? शिशुनाग डायनेस्टी से। तो शिशुनाग डायनेस्टी का जो फाउंडर होगा वो शिशुनाग होगा। और इस व्यक्ति ने दोस्तों कैप्चर कर लिया किसको? उज्जैन को। या फिर मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख लेता हूँ अवंती को। एक क्वेश्चन भी आता है कि भाई मगध में किसने अवंती को मिला लिया, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा शिशुनाग। ठीक है, तो इस प्रकार से चीजें आपकी चलेंगी। आगे दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करने की कोशिश करें, अगला किंग आएगा काल अशोक। ये अशोक नहीं है, ये काल अशोक है। इसका ये काले कलर का था तो इसको काक वर्ण भी बोलते हैं। काक मतलब कौआ, तो काक वर्ण के नाम से भी जाना जाता है। और इसके बारे में बस एक ही चीज इंपॉर्टेंट है कि इसने सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी, याद है ना आपको, वैशाली में, ठीक है ना। तो सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल इसने कहाँ के पे कराई थी? वैशाली ने। क्योंकि दोस्तों इस व्यक्ति ने क्या किया था, काल अशोका ने जो अपनी कैपिटल है इसने क्या किया था पता है, सेकेंड कैपिटल अपनी वैशाली में जो है दोस्तों शिफ्ट कर ली थी, ठीक है। तो इसने यहीं पर कराई थी क्या, सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल। और जो फर्स्ट काउंसिल थी वो कहाँ पे हुई थी? अजातशत्रु के समय में। तो अजातशत्रु के समय में कैपिटल क्या हुआ करती थी आपको पता ही है ना, बताओ भाई, राजगीर या फिर राजगिरी, तो वहीं पर हुई थी। I think एकदम क्लियर हो रहा होगा। और इसके अलावा दोस्तों शिशुनाग डायनेस्टी में भी कुछ खास हुआ नहीं। और इस डायनेस्टी का लास्ट रूलर कौन था भाई? नंदी वर्धन। तो इस प्रकार से हम लोग दोस्तों बात करेंगे, ये डायनेस्टी भी खत्म हो गई। तो हरि हो गए खत्म, साई, हरि साई, ये दोनों डायनेस्टी हमने पढ़ ली। अब हमको पढ़ना नाथ, नाथ हो जाएगा नंदा डायनेस्टी। तो दोस्तों महापद्म नंदा ने क्या किया था, नंदीवर्धन को मारा था। और महापद्म नंदा एक शूद्र था, तो ये हमारे देश का फर्स्ट शूद्र किंग था। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो नंद डायनेस्टी के बारे में एक तो और याद रखो कि ये इंडिया की फर्स्ट शूद्र डायनेस्टी थी, मतलब इसके पहले कभी भी शूद्र डायनेस्टी ने रूल नहीं किया। तो भारत की पहला शूद्र वंश अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप लोग नंद वंश बताना, और पहला शूद्र राजा पूछा जाए तो महापद्म नंदा बताना। इसने बहुत बड़ी आर्मी रखी, तो इसलिए इसको टाइटल दिए गए कौन कौन से, उग्रसेना और इकरात। इकरात मतलब बात कर सकते हो सुप्रीम है सबसे, ऐसा इसने खुद को कहा। तो इसने टाइटल क्या क्या लिए, उग्रसेना और इकरात। अगली बात, इस व्यक्ति ने दोस्तों कैप्चर कर लिया कलिंगा, ठीक है ना। क्या किया, कलिंगा। कलिंगा मतलब आज का उड़ीसा। और आगे चल करके दोस्तों यहाँ पर एक हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन भी देखने को मिलता है। ये कहाँ पर है, उड़ीसा। इसके बारे में अगर दोस्तों मैं यहाँ पे पहले आपसे डिस्कशन कर लेता हूँ। देखो ये आपको ना हाथी जो होता है, जो एलिफेंट होता है, उसके जो अपर पोर्शन होता है ना, वो दिख रहा होगा आपको अगर आप लोग ध्यान से देखो तो। हाथी गुफा जो इंस्क्रिप्शन है ये कहाँ पर मिलेगा आपको, तो मैं ऐसा लिख देता हूँ दोस्तों कि ये आपको देखने को मिलेगा नियर भुवनेश्वर, नियर भुवनेश्वर, ठीक है। और आप जानते हो भुवनेश्वर क्या है भाई, कैपिटल है किसकी, उड़ीसा की। और हाथी गुफा जो इंस्क्रिप्शन है वो किसने बनवाया भाई, तो जो एक किंग हुआ करता था जिसका नाम क्या था भाई, खारवेला, उसने बनवाया था। अब अगर खारवेला की बात हुई तो मैं आपको यहाँ पे और बता देता हूँ कि जो खारवेला था ये एक चेदी डायनेस्टी का किंग था। चेदी डायनेस्टी जो रूल करती थी उसका एक किंग था। और चेदी डायनेस्टी कहाँ पे रूल करती थी, उड़ीसा में। तो इसी खारवेला ने आ, बात करेंगे दोस्तों भुवनेश्वर के पास में ही, भुवनेश्वर के पास में ही एक केव बनाई थी जिसका नाम है उदयगिरी केव्स। तो आपसे अगर पूछा जाएगा उदयगिरी केव्स जो है वो किससे रिलेटेड वहाँ पे आपको इंस्क्रिप्शन वगैरह देखने को मिलेंगे, तो जैनिज्म। क्यों? क्योंकि जो खारवेला था वो जैन धर्म को फॉलो करता था। ये भी बात आप लोग को यहाँ पे ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर आप लोग सोचोगे कि सर आप अचानक कहाँ चले गए, तो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो हुआ क्या था, जब इस व्यक्ति ने कलिंगा को कैप्चर किया था ना, तो जैन धर्म की कुछ चीज़ों को लेकर के वहाँ से चला गया था, तो बाद में उन्हीं चीज़ों को खारवेला जो है ना वापस लेकर के आया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो हाथी गुफा का इंस्क्रिप्शन है ना, ये यहाँ पर बात करेंगे तो नंद डायनेस्टी का जिक्र आपको देखने को मिलता है। और ये किसने करवाया था, खारवेला ने करवाया था। तो खारवेला के दो चीज़ें फेमस है, एक तो आपका हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन जो ये है, तो दूसरा हो जाएगा उदयगिरी केव्स। तो यहाँ पे मैंने एक साथ में दोनों आपके कवर करा दिए, ठीक। उसके अलावा दोस्तों ये शूद्र था और ये राजा बना है तो क्षत्रिय को मार के बना हुआ है, तो इसलिए इसने खुद को कहा सर्वशत्रांतक, सभी क्षत्रियों को मारने वाला। और क्योंकि परशुराम जी ने भी क्या किया था, क्षत्रियों को मारा था, तो इसने बोला कि मैं हूँ सेकंड परशुराम। मैं क्या हूँ भाई, सेकंड परशुराम, यानी कि दूसरा परशुराम। तो I hope दोस्तों यहाँ तक की बातें आपकी क्लियर हो जानी चाहिए। अब महापद्म नंदा के समय में उसके दरबार में एक बहुत ही बड़े विद्वान हुआ करते थे, स्कॉलर हुआ करते थे, जिनका नाम था पणिनी। याद कर लो पणिनी। और पणिनी ने एक बहुत ही फेमस किताब लिखी जिसका नाम था अष्ट अध्यायी। अष्ट मतलब होता है आठ, अष्ट अध्यायी। और ये संस्कृत ग्रामर की फर्स्ट बुक थी। और एक क्वेश्चन आएगा कि संस्कृत ग्रामर की फर्स्ट बुक का नाम क्या है, अष्ट अध्यायी। तो आप ऐसे याद कर लेना, संस्कृत ग्रामर की फर्स्ट बुक थी अष्ट अध्यायी, आठ अध्याय थे, और उसको पानी नहीं पी करके पणिनी ने लिखा था, ऐसे याद हो जाएगा। और ये जो है दोस्तों, ये जो ग्रामर आया कहाँ से आया, ये शिव सूत्रास से आया है, भगवान शिव के जो मंत्र होते हैं वहां से आया, जिसको हम लोग बात करें महेश्वरा सूत्राणी भी कहते हैं। ये 14 वर्सेस है, यहाँ से पूरा का पूरा संस्कृत ग्रामर निकला है। तो आप समझ सकते हो ये 14 वर्सेस कितने ज़्यादा आप बोल सकते हो बड़े होंगे, जिसमें से आपका पूरा का पूरा संस्कृत ग्रामर लिख दिया किसने, पणिनी। तो I hope दोस्तों कोई डाउट किसी को नहीं आ रहा होगा। फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पे क्लियर कर लो, जो महापद्म नंदा है वो कलिंगा कैप्चर करेगा और आगे जाकर के क्या होगा कि जब ये कलिंगा कैप्चर करता है तो ये वहाँ से जैन धर्म की कुछ चीज़ें लेकर के आ जाता है। तो बाद में खारवेला ने क्या किया था, वो यहाँ से रिकवर किया था और यहाँ पे नंद डायनेस्टी का जो उल्लेख है उसने हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन में कर दिया था। और यहीं पर इसलिए मैंने खारवेला का जिक्र किया, तो मैंने उसके उदयगिरी केव्स के बारे में जिक्र कर दिया, क्योंकि ये भी आपका भुवनेश्वर के पास में ही है, तो दोनों ही इसी का था, किसका, खारवेला का, ठीक है ना। तो मैं चीज़ों को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अब तो ये पणिनी किसके दरबार में था भाई, सीधी सी बात है, ये महापद्म नंद के दरबार में था। तो इतनी बातें क्लियर है। अब देखो एक क्वेश्चन आता है, भारत का वो पहला वंश कौन सा था जो एक समय में अरेबियन सी में भी रूल कर रहा था, और दूसरा दोस्तों बात करेंगे बे ऑफ बंगाल तक जिसकी सीमाएं फैली हुई थी। तो आप देख सकते हो भारत का ऐसा पहला वंश जो है ये आपका नंद वंश बन गया, जिसकी जो सीमाएं हैं अरब सागर से लेकर के बात करेंगे तो बे ऑफ बंगाल तक फैली हुई हैं। ये क्वेश्चन है भाई जो मैंने आपको इमेज के थ्रू कराया। अगला क्वेश्चन बात करेंगे दोस्तों तो महापद्मनंदा के बाद में उसका बेटा राजा बनेगा, जिसका नाम होगा धनानंद, जिसको अग्रमीज या फिर जेंड्रमीज के नाम से भी जाना जाता है। और ये नाम जो है दोस्तों ग्रीक लिटरेचर में, यानी कि जो यूनानी साहित्य उसमें देखने को मिलता है। इसका इंडियन नेम है धनानंद, ठीक है, पर यूनानी लोग इसको क्या बोलेंगे, अग्रमीज या फिर जेंड्रमीज, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि इसको ग्रीक लिटरेचर में ऐसा कहा गया, हालांकि आप लोग को ध्यान में रख लेना चाहिए अभी। अब दोस्तों ये लास्ट रूलर था नंद डायनेस्टी का, ये भी आप लोग याद रखो। और धनानंद को मारा किसने था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। और आप लोग इसको यहाँ पर एक पॉइंट और याद रखो कि चंद्रगुप्त मौर्य के जो गुरु थे वो कौन थे भाई, वो कोई और नहीं थे, वो आप सब लोग जानते हो, वही थे द ग्रेट चाणक्य, है ना, जिन्हीं को हम लोग और किस नाम से जानते हैं भाई, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं भाई कौटिल्य, और इन्हीं को हम लोग और किस नाम से जानते हैं, विष्णुगुप्त के नाम से जानते हैं। और आप लोग जानते हो ये तक्षशिला यूनिवर्सिटी में पढ़ाया करते थे। अब अगर मैं आपको दोस्तों बात करूं तो यहाँ पर एक चीज़ का जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। एक्चुअली हुआ क्या था ना, धनानंद के समय 326 बीसी में, देखो ये मारा कब गया है, 326 बीसी के तीन साल बाद 323 बीसी में, है कि नहीं। तो 326 बीसी में धनानंद के समय ही इंडिया में अटैक करता है कौन पता है, अलेक्जेंडर। और अलेक्जेंडर अटैक कर रहा होता है इंडिया में, और महापद्म नंदा का जो बेटा है धनानंद, ये अपने ही भोग विलास में खोया रहता है। और बात करें तो चाणक्य आते हैं, इसको समझाने की कोशिश करते हैं कि तुम जा करके दूसरे राजाओं की हेल्प करो, तो भाई नहीं जाता, उनका अपमान कर देता है। तो चाणक्य बोलते हैं कि ठीक है, तुम एक अयोग्य राजा हो और मैं शपथ लेता हूँ कि भाई जो मैं अपनी क्या बोलते हैं, जो अपनी जो चुटिया है वो मैं खोल चुका हूँ और मैं इसको तभी बांधूंगा जब मैं तुम्हारा समूल नाश कर दूंगा। तो चाणक्य ने एक अपना शिष्य था जिनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य, उसको ट्रेंड किया और इसी चंद्रगुप्त मौर्य ने दोस्तों क्या किया, आगे जाकर के धनानंद को मारा। तो ये पॉइंट भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। तो एक क्वेश्चन आएगा कि भाई जब अलेक्जेंडर ने इंडिया पे हमला किया था उस समय मगध का राजा कौन था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा धनानंद। अभी ये मैं आप लोगों से दोस्तों बात करूँ तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ कि अलेक्जेंडर, जिसको हम लोग और किस नाम से जानते हैं, सिकंदर, तो इसने हमला किया था इंडिया में, ठीक। और मुझे क्या बताना चाहिए यहाँ पे, हाँ बस इतना ही आप लोग जानो तो काफ़ी रहेगा, ठीक है। हाँ जी, अब दोस्तों अगर हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे तो जो चंद्रगुप्त मौर्य ने किसको मारा यहाँ पे बताओ, चंद्रगुप्त मौर्य ने यहाँ पर मारा है धनानंद को। ये पूरा का पूरा जो है आपको देखने को मिलेगा एक किताब में आगे जा करके, और इस बुक का नाम होता है मुद्रा राक्षस। और इस बुक के जो ऑथर थे उनका नाम क्या था, विशाखा विशाखा दत्त। क्या नाम था, विशाखा दत्त। तो इसमें याद रखना किसकी स्टोरी है, तो इसमें यह बताया गया किस तरीके से चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य के गाइडेंस में भाई किसको मारा था, किसको किल किया था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा धनानंद को। तो ये पॉइंट भी याद रख लेना। और इस बुक के ऑथर हैं विशाखा दत्त, बुक का नाम है मुद्रा राक्षस।
आगे बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक की बात आप लोगों को क्लियर आ गई होगी। अब देखो यहाँ पर आप लोग देखो ध्यान से, तो जो नंद डायनेस्टी खत्म हो गई है और अब यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो किंग बनेगा, ठीक है ना, ये पक्की बात है, है ना। लेकिन यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, ये 323 बीसी की बात है जब चंद्रगुप्त मौर्य जो किंग बनेगा, लेकिन धनानंद के टाइम पीरियड में ही इंडिया में अटैक हुआ था किसका, अलेक्जेंडर का। तो हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे अलेक्जेंडर को पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम लोग मौर्याज में आएंगे, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो इंडिया में जो फॉरेन अटैक होते हैं दोस्तों, तो पूरा हिस्ट्री देख लेते हैं कि पहला फॉरेस्ट जो फॉरेन अटैक था इंडिया पे किसने किया था, पर्शियंस ने, यानी कि फारसी लोगों ने, यानी कि आज के ईरान ने। तो एक राजा हुआ करता था जिसका नाम क्या था दोस्तों, हकमनी या फिर एकेमेंडिड बोलते हैं इसको, आ, ये अंपायर का राजा हुआ करता था। और बेसिकली आप ये सब छोड़ो, आप लोग याद रखो जो फर्स्ट किंग था जिसने इंडिया पे अटैक किया था, जो फारस से आया था, जो पर्शिया से आया था, उसका नाम था साइरस। लेकिन इसका जो अटैक है दोस्तों क्या हो गया था, वो फेल हो गया था। इसका अंपायर क्या था दोस्तों, बात करेंगे तो हकमनी अंपायर हुआ करता था और ये फेल हो गया था, कुछ कैप्चर नहीं कर पाया था। लेकिन उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे तो five hundred and sixteen B C, पाँच सौ सोलह बीसी में डोरियस नाम का राजा आता है पर्शिया से, ये सक्सेसफुल अटैक करता है। और बात करें तो इसने सिंध को कैप्चर भी कर लिया था और इसने सिंध को ईरान का बीसवां प्रांत भी डिक्लेयर कर दिया था। क्योंकि बात करें दोस्तों जो ईरान है आज का, वही तो पहले का क्या था, पर्शिया था। तो पर्शियन अंपायर जो पूरा का पूरा उसमें था, उसका ट्वेंटिथ जो प्रोविंस था उसने सिंध को बना लिया था, तो ये सक्सेसफुल हो गया था, तो याद रखना। और ये लोग कैसे लिखते थे दोस्तों, ये लोग खरोष्टी में लिखते थे। खरोष्टी स्क्रिप्ट है जिसमें राइट टू लेफ्ट लिखते हैं, तो ये पॉइंट भी आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ना जितने पॉइंट आप लोग के बता रहा हूँ। और हकमनी अंपायर का फाउंडर भी साइरस था, हालांकि साइरस के बारे में कोई नहीं पूछता, डोरियस आप लोग ध्यान में रख लो। और आप लोगों ने अशोक के इंस्क्रिप्शन सुने होंगे, तो अशोक जो इसी से इंस्पायर्ड होकर के बात करें दोस्तों तो इंस्क्रिप्शन जो है वो लिखवाना भी चालू करता है। तो दोस्तों ये तो फर्स्ट अटैक था इंडिया पे। और इसी तरीके से दोस्तों आगे जा करके ग्रीक लोगों ने भी इंडिया में अटैक किया, और ग्रीक में किसने अटैक किया, अलेक्जेंडर। और इसी अलेक्जेंडर को ही हम लोग क्या बोलते हैं भाई, हिंदी में हम लोग इसी को क्या बोल देते हैं, सिकंदर बोलते हैं। तो वैसे तो ये बात करेंगे 336 से लेकर के 323 बीसी तक ये रहा, पर इसने इंडिया में अटैक कब किया था, 326 बीसी में इस व्यक्ति ने इंडिया में इन्वाइट किया था, इंडिया में हमला किया था, ठीक है। अब अगर दोस्तों लोग बात करेंगे, पहली बात जो अलेक्जेंडर था ये कहाँ से आया था, तो दोस्तों ये जो एग्जैक्ट हम लोग बात करेंगे तो मैसेडोनिया से आया था भाई, ये मैसेडोनिया से आया था। और इसके जो पापा थे, उसके पापा का नाम क्या था, इसके पापा का नाम था दोस्तों फिलिप, ये भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। तो हुआ क्या, इसने अटैक किया इंडिया पे 326 बीसी में, और तक्षशिला का जो किंग हुआ करता था आम्भी, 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 ये डरपोक था, और इसने दोस्तों हम बात करेंगे तो सरेंडर कर दिया था किसके सामने, अलेक्जेंडर के सामने, और इंडिया का रास्ता इसने खोल दिया।
और अलेक्जेंडर दोस्तों किसका शिष्य था? अरिस्टोटल का, यानी कि अरस्तु का शिष्य था अलेक्जेंडर, ये बात भी आप लोग याद रखना। दोस्तों 326 बीसी में आपको याद होगा, मैंने आपको बताया था जो आपके सामने जो मगध है है ना, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो मगध जो है वो कौन शासन चला रहा है 326 बीसी में। थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि 326 बीसी में मगध में कोई और नहीं, बल्कि आप यहाँ पे ध्यान से देखो, इसी के बीच में आएगा ना 329 और 323 के बीच में ही तो आएगा ना 326 बीसी। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात करेंगे, जब अलेक्जेंडर आता है इंडिया तो उस समय बात करेंगे मगध का किंग कौन था। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा है, तो यहाँ पर हम लोग ध्यान रखेंगे कि मगध का उस समय किंग था दोस्तों धनानंद, ठीक है, धनानंद था। और इसीलिए हम लोग बात करें तो जो ग्रेट चाणक्य हैं वो जाते भी हैं कि जब ये आंधी पे अटैक हुआ था ना, तभी समझ गए थे कि वो आगे भी जाएगा, क्योंकि तक्षशिला तो छिन गया था, पर वो माना ही नहीं। कौन नहीं माना बताओ? धनानंद। तो चाणक्य ने प्रतिज्ञा ली और अपने शिष्य द्वारा आगे चल करके बात करेंगे दोस्तों तो इसको मरवा भी दिया था। हाँ, तो अगली बात दोस्तों हम लोग करते हैं। अब ये अलेक्जेंडर ने जब तक्षशिला अपने अंडर में कर लिया तो ये और आगे बढ़ा और ये पहुंच जाता है झेलम। और 326 बीसी ईयर इंपॉर्टेंट है, इस ईयर को याद रखो। यहाँ पर होती बैटल ऑफ झेलम, मैंने शॉर्ट में लिख दिया बीओ, बीओ मतलब बैटल ऑफ झेलम। और जो यूनानी लोग हैं दोस्तों वो झेलम नदी को बोलते हैं हाइडेस्पस। यूनानी लोग झेलम नदी को क्या बोलते हैं? हाइडेस्पस, ठीक है ना। और ऋग्वेद में बात करेंगे झेलम नदी को क्या बोला गया? वितस्ता। तो इसी को आप लोग battle of Jhelum, battle of Hydaspes और बैटल ऑफ वितस्ता ही बोल सकते हो। और यहाँ पर बैटल होती है पंजाब का किंग पोरस और अलेक्जेंडर के बीच में। और यहाँ पर दोस्तों जो पोरस है उसको डिफीट का सामना करना पड़ा, हार का सामना करना पड़ा। हालांकि पोरस ने बहुत अच्छी इसको फाइट दी थी, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों अलेक्जेंडर जब ये जीत गया इस बैटल को, आगे चाहता है वो कौन सी नदी के पास? ब्यास नदी के पास तक वो पहुंच जाता है। और तब तक इसकी जो सेना है वो काफ़ी थक भी चुकी थी। और एक बहुत ऐसी चीज़ निकल के आई जो अभी मैं आपको बताऊंगा, आपको हंसी भी आएगी। तो ब्यास नदी के पास में क्या हुआ, जो अलेक्जेंडर की जो आर्मी है जब झेलम नदी के पास के एम्पायर को जीत करके जब ब्यास नदी तक पहुंचती है तो जो इसकी आर्मी है इसने रिवॉल्ट कर दिया था और इसको इंडिया छोड़ करके जाना पड़ा था। ऐसा क्यों, यही मैं आप लोग को अब समझाने की कोशिश करूंगा। देखो क्या हुआ था, जब ये ब्यास तक पहुंच गया और अलेक्जेंडर के जो जासूस है वो मगध की जासूसी करने जाते हैं, तो वो लोग देखते हैं दोस्तों कि मगध जो है वो इस्तेमाल कर रहा होता है कि एलिफेंट। और याद रखो पूरी दुनिया में सबसे पहले जो वॉर है उसमें एलिफेंट का इस्तेमाल मगध के लोग ही कर रहे थे। तो एलिफेंट का जब उन लोगों ने देखा तो वो लोग हैरान रह गए और इसके जो सैनिक है सच बताऊँ तो डर गया और उनमें अफरा तफरी मच गई। और इसी चक्कर में अलेक्जेंडर के सैनिकों ने ब्यास नदी के पास में रिवॉल्ट कर दिया था और अलेक्जेंडर को फिर इंडिया छोड़ करके जाना पड़ा था। लेकिन इसी बीच दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें, झेलम नदी के पास में इसने दो शहर बसा दिए थे। जो दो शहर बसा दिए थे, एक शहर का नाम था निकाइया, है ना, निकाइया, और दूसरे का नाम था बुसफेला। और बुसफेला दोस्तों याद रखो इसके घोड़े का भी नाम था, ये भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो।
अब दोस्तों जब इसकी आर्मी ने रिवॉल्ट कर दिया तो ये वापस लौटा, और जब ये वापस लौटते हुए जा रहा था तो दोस्तों इराक में एक जगह है बेबीलोन, क्या नाम है? बेबीलोन। 323 बीसी में दोस्तों ये बीमार हो जाता है और at the age of 32 इसकी मौत हो जाती है। तो 32 साल की उम्र में ये इतने बड़े बड़े कारनामे करके चला गया कि हमको आज भी इसको पढ़ना पड़ रहा है। दोस्तों यहाँ पर अलेक्जेंडर का काम खत्म, और याद करो मैंने आप लोग को कहाँ पर छोड़ा था, यहाँ पर भाई चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को मार के नंद डायनेस्टी खत्म कर दी थी, यानी कि मौर्य हमको पढ़ना है, लेकिन बीच में क्योंकि फॉरेनर्स आए थे तो मैं वो आपके साथ में डिस्कशन कर रहा था। तो चलें गाइस अब आगे पढ़ते हैं मौर्य। तो Mauryan Dynasty का फाउंडर कौन था भाई? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, एकदम स्टार मार्क कर लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसको जो यूनानी लोग हैं दोस्तों क्या बोलते थे? यूनानी लोग इसको बोलते थे सैंड्रोकोटस। क्या बोलते थे? सैंड्रोकोटस। ये भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख लेना, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, वैसे लिखने की जरूरत नहीं, आप लोग समझ जाओगे इतना तो। यूनानी लोग बोलते थे, ग्रीक लोग। अब चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हमको कहाँ कहाँ से पता चलता है, तो एक तो सोर्स है दोस्तों अर्थशास्त्र, काफ़ी इंपॉर्टेंट किताब है ये, और इस बुक को लिए लिखा है कौटिल्य ने, या फिर आप बोल सकते हो विष्णुगुप्त, या फिर आप बोल सकते हो चाणक्य ने, संस्कृत में है। और याद रखो दोस्तों इस बुक में इकोनॉमिक्स नहीं है, इस बुक में आपको देखने को जो कंटेंट मिलेगा वो रहेगा पॉलिटिक्स, यानी कि हम लोग बात करेंगे इसमें प्रशासन आपको देखने को मिलेगा बेसिकली, ठीक है। तो बात करें दोस्तों चाणक्य ने लिखा था, और इस बुक के बारे में हमें किसने बताया, तो आर शर्मा शास्त्री ने इस बुक को डिस्कवर किया कि भाई ये एक किताब थी जो लिखी गई थी, है ना। हम लोग जानते नहीं थे इस बुक के बारे में कि लिखी गई, इसको डिस्कवर करने वाले व्यक्ति थे आर शर्मा शास्त्री, और लिखा किसने दोस्तों, तो चाणक्य ने। तो इस किताब में भी जिक्र मिलता है कि एक मेरा शिष्य था चंद्रगुप्त मौर्य, जिसने किसको हराया था दोस्तों, धनानंद को हराया था। एक इनके बारे में सोर्स मिलता है चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन। अब अगर दोस्तों मैं यहाँ पे बात करने की कोशिश करूँ तो देखो जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन इंडिया में पहली बार आप बोल सकते हो प्योर, अगर हम लोग बात करिए ऐसा फर्स्ट इंस्क्रिप्शन था जूनागढ़ का अभिलेख, जो प्योर हम लोग दोस्तों बात करेंगे तो कौन सी लैंग्वेज में लिखा गया था, संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया था। और जूनागढ़ एक जगह है गुजरात में, और इस इंस्क्रिप्शन को लिखवाने वाले राजा का नाम था रुद्रदमन, ये भी आप लोग याद रख लेना। अब मैं पूरी की पूरी आपको थोड़ी सी यहाँ पे कहानी भी सुना दूंगा। देखो एक्चुअली है क्या, रुद्रदमन एक शका किंग था जो कि रूल करता है अराउंड 150 एडी के आसपास। इसने क्या किया था, ये जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन लिखवाया था। और रुद्रदमन दोस्तों यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि कौन से डायनेस्टी से बिलोंग करता था, तो ये सका डायनेस्टी से बिलोंग करता था, यानी कि एक सका वंश का ये रूलर हुआ करता था। तो हुआ क्या, जूनागढ़ में एक लेक हुआ करती थी और इस लेक का नाम था लेक सुदर्शना। क्या नाम था? लेक सुदर्शना। और इस लेक के बारे में आपको बता देता हूँ कि ओरिजिनली इस लेक को बनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने, और बाद में रुद्रदमन ने दोस्तों इसको क्या कर दिया था, इसको रिपेयरिंग करवा दी थी। तो यहाँ पर इस इंस्क्रिप्शन में रुद्रदमन ने जिक्र किया किसका, कि भाई मैंने चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा बनाया गया लेक सुदर्शना को रिपेयर करवाया है। तो समझ रहे हो, तो रुद्रदमन के इस इंस्क्रिप्शन से भी हमको चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानकारी मिलती है। तो एक और क्वेश्चन, सुदर्शना लेक किसने बनवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। और इसको रिपेयर किसने कराया? रुद्रदमन ने। ठीक, अब दोस्तों हम बात करेंगे जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन को ही हम लोग गिरनार इंस्क्रिप्शन भी बोलते हैं, ये गुजरात में है। और इसको रीड करके सबसे पहले इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किसने किया था? सबसे पहले इसको रीड कर, करने वाले और फिर उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन करने वाले जो व्यक्ति, उनका नाम है विलियम जोन्स। और इसी विलियम जोन्स ने 1784 में दोस्तों एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल भी स्टैब्लिश किया था। कहाँ पे? कलकत्ता में। क्वेश्चन आएगा, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल किसने बनाया? विलियम जोन्स। कभी? 1784। ये पहला व्यक्ति जिसने रीड किया था जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन को और उसको ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में, ठीक है ना, रीड करके इंग्लिश में ट्रांसलेट करने वाला पहला व्यक्ति है। और इसी व्यक्ति ने, विलियम जोन्स ने ही क्या किया था, अभिज्ञान शकुंतलम का भी इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया था। तो ये पॉइंट भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। अब दोस्तों हुआ क्या, जब अलेक्जेंडर मर गया तो मान लो ये पूरा का पूरा उसका अंपायर है, इसको बहुत ध्यान से देखना, ये पूरा का पूरा उसका अंपायर है, ठीक है। तो मैं यहाँ से एक लाइन खींच देता हूँ और अब मैं यहाँ पे बोल देता हूँ कि अलेक्जेंडर का ये वाला जो अंपायर है, ये आप बोल सकते हो अलेक्जेंडर का ये वेस्टर्न अंपायर हो गया और ये वाला ईस्टर्न अंपायर हो गया। जो ईस्टर्न अंपायर था अलेक्जेंडर का, अगर हम लोग बात करेंगे इस साइड यूरोप है और इधर ये इंडिया, जो ईस्टर्न अंपायर है यही तो बाउंड्री शेयर करेगा ना इंडिया के साथ, है ना। तो अगर दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करने की कोशिश करेंगे तो देखो जो ईस्टर्न अंपायर था यहाँ का किंग बन जाता है अलेक्जेंडर का एक सेनापति जिसका नाम था सेलुकस निकेटर। ये अलेक्जेंडर का एक कमांडर था, एक सेनापति था सेलुकस निकेटर, ये बन गया किंग, ठीक। और ये कहाँ पर रह रहा होता है दोस्तों उस समय? अफगानिस्तान, क्योंकि अफगानिस्तान वाला जो इलाका है ना वो भी इसी के ईस्टर्न अंपायर में ही आता था। मतलब अलेक्जेंडर का क्या हुआ था, जब उसके मर जाता है तो उसके अलग अलग जो कमांडर है ना वो अलग अलग एरिया कैप्चर कर लेते हैं। तो उसमें जो ईस्टर्न वाला पार्ट है वो किसके अंडर में चला जाता है? सेलुकस निकेटर। और जो ईस्टर्न वाला पार्ट है जो सेलुकस निकेटर के पास में दोस्तों जाता है, उसी पार्ट में अफगानिस्तान भी आता है। तो आई होप आप लोग को बात समझ में आ गई होगी। मतलब सेलुकस निकेटर जो है वो इंडिया के बगल में बैठा हुआ है। और अब ये बोलेगा सेलुकस निकेटर कि मैं इंडिया को कैप्चर करके अपने, क्योंकि ये वफादार व्यक्ति हुआ करता था, किसका? सिकंदर का, यानी कि अलेक्जेंडर का, कि मैं अब क्या करूंगा, इंडिया को जीतूंगा, किसको हरा करके? चंद्रगुप्त मौर्य को हरा करके। ऐसा सोचता है सेलुकस निकेटर। और सेलुकस निकेटर क्या कर देता है, इंडिया पे अटैक। कब करता है भाई? 305 बीसी में अटैक कर रहा है। पर चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, यहाँ पे सेलुकस निकेटर को दोस्तों हरा दिया, डिफीट कर दिया। क्यों भाई साहब, आपको इतने देर में समझ में आ ही चुका होगा, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य के पास में क्या रहेंगे, हाथी, और हाथी से लोग डरते थे और हाथियों की फौज से घेर लिया गया सेलुकस निकेटर को और इसको सरेंडर करना पड़ गया। अब जब कोई व्यक्ति सरेंडर करता है तो क्या करनी पड़ती, ट्रीटी। तो यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य को चार प्रोविंस मिले। कौन कौन से? ये ये कौन देगा भाई? सेलुकस निकेटर देगा ना, क्योंकि अफगानिस्तान उसी के अंडर में था। अब देखो यहाँ पे काबुल, कांधार, हेरात और बलूचिस्तान, ये सब पहले सेलुकस निकेटर के कंट्रोल में था, पर अब ये इसने किसको दे दिया, चंद्रगुप्त मौर्य ने। और चाणक्य ने बोला इसकी बेटी शादी करो ताकि आगे अटैक ना करे। तो सेलुकस निकेटर की बेटी थी हेलेना, और इसकी शादी भी करा दी गई किससे, चंद्रगुप्त मौर्य से। मतलब ट्रीटी हो गई भाई पक्की। तो अब क्या होगा, सेल्यूकस निकेटर से कोई दिक्कत ही नहीं इसको, हाँ तो गेम ओवर चाणक्य के द्वारा। अब चाणक्य के ने क्या किया, चंद्रगुप्त मौर्य का ये काम तो करवा लिया, पर सेल्यूकस निकेटर बोला ये संधि तो हो गई पर हमको भी कुछ चाहिए। और ग्रीक के जो लिटरेचर है बोलते हैं कि सेल्यूकस निकेटर ने मांगे थे 500 हाथी, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बोला हाँ ठीक है हम देंगे, लेकिन धीरे धीरे देंगे। तो धीरे धीरे दे करने की बात करें दोस्तों तो कभी पूरे दिए ही नहीं, क्योंकि उनको पता था अगर इनको हम दे देंगे तो ये भी स्ट्रांग हो जाएंगे, ठीक। अब सेल्यूकस निकेटर ने अपना एक एम्बेसडर भेजा अपना, और उस व्यक्ति का नाम क्या था, मैगस्थनीज। और मैगस्थनीज ने दोस्तों एक बुक लिखी जिसका नाम था इंडिका, सुपर इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लेना कि जो एम्बेसडर था, जो ग्रीक राजदूत था मैगस्थनीज, जो किसके दरबार में आया था, तो दोस्तों याद रखो ये किसके दरबार में आएगा, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आएगा। और यहाँ पर एक बुक लिखेगा इंडिका, कौन सी भाषा में लिखेगा, ग्रीक। तो ये जितने पॉइंट मैंने आपको अभी तक बताए ये सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बात करते हैं। अब उसके बाद दोस्तों मगध में बहुत बड़ा अकाल पड़ता है और चंद्रगुप्त मौर्य अपने लोगों को मारता हुआ देख नहीं पाता, तो 298 बीसी में उसने अपने बेटे को सिंहासन सौंप दिया और इसके बेटे का नाम है बिंदुसार। देखो बिंदुसार, और हम लोग हर्यंका डायनेस्टी में क्या पढ़ रहे थे, बिंबिसार। अब जो है राजा बन गया है बिंदुसार, और बिंदुसार जब राजा बन रहा है तो दोस्तों इसकी एज बहुत कम है, ठीक है ना, तेईस चौबीस साल का व्यक्ति जब ये राजा बन रहा है, कौन, बिंदुसार, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे बिंदुसार राजा बन रहा है और बिंदुसार किसका बेटा है, मतलब एक तो हम लोग बात करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा है और साथ में दुर्धरा। दुर्धरा कौन थी, इसकी वाइफ थी। नहीं तो कुछ लोग को लगा कि हेलेना का बेटा राजा बन जाएगा, नहीं, चाणक्य ने पहले ही बोल दिया था कि हेलेना का बेटा राजा नहीं बन सकता, तो बिंदुसार को राजा बनाया गया। और आपको बता देता हूँ कि दोस्तों क्या हुआ था कि दुर्धरा को लोगों ने जहर भी दिया है ना, कैसे, गलती से, मैं आपको बताऊँ। देखो जो चाणक्य क्या करता था, वो थोड़ा थोड़ा सा जहर देता था किसको, चंद्रगुप्त मौर्य को। क्यों देता था, ताकि वो जहर का आदी हो जाए, पॉइजन का, और उसकी जहर से डेथ ना हो। पर गलती से वो जो जहर है वो एक बार दुर्धरा ने खा लिया, है ना, ध्यान नहीं दिया, खा लिया, और ये प्रेग्नेंट थी। और फिर दोस्तों ऐसा बोलते हैं बड़ी मुश्किल से बिंदुसार को बचाया गया, लेकिन उसके सर पे ना दोस्तों पॉइंट पॉइंट बन गए थे, बिंदु बिंदु बन गए थे, तो इसलिए उसका नाम बिंदुसार हो गया, है ना। और यहाँ पे दुर्धरा मर गई थी, ठीक है। तो ये बात भी आप लोग ध्यान में रख सकते हो। अब दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य जो है, बात करें जब उसने सिंहासन त्याग दिया तो उसने जैन धर्म को अपना लिया और वो एक सन्यासी बन गया। और भद्रबाहु जो कि कौन है दोस्तों, एक जैन मॉन्क है, इसके साथ में ये चला जाएगा कर्नाटक। कर्नाटक में कहाँ पे एक जगह श्रवण बेलगोला, यहाँ पे चला जाएगा। और यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य ने दोस्तों परफॉर्म किया था सल्लाखना या फिर संथारा। और मैंने आपको जैनिज्म में पढ़ाया था कि भाई संथारा में क्या होता है, आप तब तक डेथ रखते हो जब तक कि आपकी डेथ ना हो जाए, सॉरी तब तक आप व्रत रखते हो, तब तक आप फास्ट रखते हो जब तक कि आपकी डेथ ना हो जाए, है ना। तो ये मैंने आपको बताया कि फास्टिंग के थ्रू आप डेथ को एक्सेप्ट करते हो। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने संथारा को परफॉर्म किया था। एक और क्वेश्चन आएगा, चंद्रगुप्त जो मौर्य है दोस्तों, इसका अंपायर कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था? तो याद रखो इसका अंपायर जो है हिंदुकुश माउंटेन तक फैला हुआ था। ये क्वेश्चन देखो एग्जाम में आया हुआ है, इसलिए मैं आप लोग के साथ में मैं डिस्कशन कर रहा हूँ। कहाँ तक फैला हुआ था? हिंदकुश माउंटेन।
हिंदुकुश माउंटेन कहाँ पर है आज की डेट में अगर मैं आप लोगों से बात करूँगा तो ये आपको मिलेगा दोस्तों अफगानिस्तान और पाकिस्तान, है ना, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो अब बिंदुसार राजा बनेगा, पर उसके पहले आप लोग देखो श्रवण बेलगोला मैंने आपको बात की, वहाँ पर हर बारह साल में एक इवेंट होता है, एवरी ट्वेल्व ईयर्स में दोस्तों हम लोग बात करेंगे, यहाँ पर एक इवेंट होता है जिसको बोलते हैं महामस्तिकाभिषेक। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे संतावन फीट ऊंची एक मोनोलिथिक आइडल है लॉर्ड गोमतेश्वर बाहुबली की। ये कौन है दोस्तों? ऋषभ देव के बेटे हैं गोमतेश्वर बाहुबली। तो दोस्तों याद रखो, इन्हीं को आप देख सकते हो महामस्तिकाभिषेक कराया जाता है, तो ये जैन धर्म से रिलेटेड है। और ये सब कुछ कहाँ पर हो रहा है भाई? ये सब कुछ हो रहा है श्रवण बेला कर्नाटका में, श्रवण बेलगोला कर्नाटका में, ठीक है। तो याद रखना महामस्तिकाभिषेक भी जैनिज्म से रिलेटेड है, तो क्वेश्चन आए तो आपको पता होना चाहिए। अब बिंदुसार दोस्तों हम लोग बात करेंगे, कंटिन्यू करते हैं। तो बिंदुसार को जैन साहित्य में कहा जाता है सिंह सेना। क्या बोला जाता है? सिंह सेना। ये पॉइंट भी आप लोग याद रखें। ये पहला ऐसा मौर्य किंग था दोस्तों जिसने साउथ इंडिया को भी क्या किया था, अपने कब्जे में कर लिया था। ग्रीक जो लिटरेचर है वो बिंदुसार को अमित्रोचैत या फिर अमित्रोघात के नाम से जानते हैं, जिसका मतलब होता है शत्रुओं को मारने वाला। अगला, बिंदुसार ने कौन से संप्रदाय को अपनाया? तो आजीविका। और आजीविका धर्म को बनाने वाले कौन थे? गोसाला। और ये दोस्तों किसके समय के हैं? ये महावीर स्वामी के टाइम पीरियड के, ये महावीर स्वामी के टाइम पीरियड के गोशाला। मैंने आपको बताया था ना कि जैनिज्म, बुद्धिज्म जब धर्म आए थे तो साठ से ऊपर धर्म आए थे, जिसमें से जैनिज्म, बुद्धिज्म फेमस हुए थे, और उन्हीं में से एक था आजीविका जिसको बनाने वाले थे गोशाला। और इसी धर्म का एक अनुयायी जिसका नाम था पिंगला वत्स। ये भी बात करेंगे दोस्तों बिंदुसार के कोर्ट में रहता है। ये भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है भाई, है ना, कोर्ट में रहता है, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी गया है। और अगर आपसे पूछा जाए जो आजीविका धर्म है किसके ऊपर बेस्ड है, वो डेस्टिनी के ऊपर बेस्ड है, मतलब जो भाग्य में लिखा है वही होगा, चाहे आप कितना भी हाथ पैर मार लो। आगे बात करते हैं दोस्तों, तक्षशिला में रिवॉल्ट हो जाता है, जबकि वहाँ का गवर्नर कौन होता है? सुशीम। ये बात करेंगे तो अशोक का, अशोक का भाई है, या फिर आप बोल सकते हो ये बिंदुसार का बेटा है। और इसको दोस्तों आगे जाकर के सप्रेस करने के लिए अशोक को भेजा गया था, क्योंकि सुशीम इसको जो है दोस्तों बात करेंगे सप्रेस नहीं कर पाया था, ठीक है। और उज्जैन का गवर्नर था अशोक। तो ये दोनों बात करेंगे दोस्तों भाई हैं, लेकिन याद रखना अशोक ने ही जाकर के रिवॉल्ट को पूरी तरीके से सप्रेस किया था तक्षशिला के, ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे बिंदुसार ने जो सीरियन किंग था जिसका नाम क्या था, एंटियोकस, उससे कुछ गिफ्ट मंगाए थे। जैसे कि दोस्तों हम बात करेंगे फिग, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ अंजीर की, वाइन की और फिलोसोफर की। तो उसने अंजीर भेज दिया, किसने? सीरियन किंग एंटियोकस ने। आ, बात करेंगे दोस्तों उसने शराब भी भेज दी, लेकिन उसने फिलोसोफर भेजने से मना कर दिया। तो एक क्वेश्चन आता है कि तीन चीज़ की डिमांड किसने की थी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बिंदुसार ने। उसके अलावा दोस्तों बात करेंगे तो 273 बीसी में अब यहाँ पर मौत हो जाएगी किसकी बताओ?
273 बीसी बिंदुसार की। और जैसे बिंदुसार मरेगा उसके बाद दोस्तों वॉर ऑफ सक्सेशन स्टार्ट हो जाएगा अशोक और उसके भाइयों के बीच में, जो कि चार साल तक चलेगा, 273 से लेकर के 269 बीसी तक, ठीक है। और इस वॉर ऑफ सक्सेशन में अशोक ने अपने सभी भाइयों को मार करके राजा बन गया, ठीक। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो अशोका 269 से लेकर के 232 बीसी, चार साल तक भी दोस्तों सच बात करूँ तो 273 में भी वही देख रहा था सब कुछ, है ना, लेकिन वो वॉर ऑफ सक्सेशन चल रहा था, पर ऑफिशियली 269 बीसी में किंग बन गया। अब दोस्तों बात करेंगे इसकी मदर का नाम क्या था, सुभद्रांगी या फिर धर्मा या फिर जनपद कल्याणी, ये अशोक की मदर का नाम है, पापा तो वही बिंदुसार। अब दोस्तों श्रीलंका, जिसका पुराना नाम क्या था दोस्तों, शिलोन, है ना, आज हम लोग इसको क्या बोलते हैं, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ श्रीलंका। यहाँ की किताब है महावंशा और दीपवंशा, वो ये बताती है कि अशोक के टोटल 99 ब्रदर थे, ठीक है ना, ऐसा लेकिन पॉसिबल नहीं लगता। आगे चल करके हम लोग बात करेंगे बौद्ध धर्म से एक व्यक्ति इंडिया आया था जिसका नाम क्या था भाई, ह्यून सैंग। उसने बताया था कि अशोक के टोटल कितने भाई थे, छः। हम लोग दोस्तों आगे की बात करते हैं तो अपने सभी भाइयों को मारने के बाद अशोका राजा बना था, यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होगा। अब गाइस हम लोग बात करेंगे 261 बीसी में, ये ईयर भी इंपॉर्टेंट है, वॉर भी इंपॉर्टेंट है, याद कर लो। अशोका ने की एक बहुत बड़ी वॉर, कलिंगा वॉर, और यहाँ पर याद है मैंने आपको एक राजा पढ़ाया था खारवेला, तो खारवेला इस टाइम पीरियड का है। तो खारवेलास के अगेंस्ट में वॉर होती है और इस वॉर में बात करेंगे तो अशोका ने बहुत सारे लोगों को मार दिया, और जब उसने इसको मारा बहुत सारे लोगों को तो अशोक को तो एरिया बहुत मिल गया, पर उसके बाद अशोक ने बोला कि भाई ये मैं एरिया इतना सारा मुझे मिल गया, पर मैं इस एरिया का क्या करूँगा। आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे हो? अशोका बोल रहा है कि भाई मैं इस एरिया का क्या करूँगा, इतने एरिया को मैं क्या करूँगा, जब उसने बहुत सारे लोगों की लाश देखी। और यहीं पर दोस्तों उसके बाद एक बुद्धिस्ट मॉन्क था उपगुप्त, उसके थ्रू अशोका जो है दोस्तों कन्वर्ट हो गया बुद्धिज्म में। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आएगा कि कौन सा वो मॉन्क था, भिक्षु था, जिसने अशोक को कन्वर्ट किया था बुद्धिज्म में, तो उसका नाम था उपगुप्त। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब जब अशोका ने ये धर्म ग्रहण किया ना, कौन सा था बुद्धिज्म, तो अशोक ने बोल दिया अब से मेरे राज्य में कभी नहीं होगा क्या, भेरी घोष। ये भेरी घोष क्या होता है, जो वॉर के समय जो ड्रम नहीं बजता उसकी साउंड को बोलते हैं भेरी घोष, तो अब कभी नहीं होगा। और अब से मेरे राज्य में हमेशा क्या होगा, धम्म, धम्म मतलब धर्म, धम्म घोष होगा, मतलब धर्म की बातचीत ही हुआ करेगी। तो ये बहुत बड़ा परिवर्तन था कलिंग बैटल के बाद। तो 261 बीसी ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, 261 बीसी। यहाँ पर यार ये यहाँ पे सिर्फ सी लिखा हुआ है तो इसको आप लोग बीसी कर लेना, 261 BC, 261 BC battle of Kalinga. आगे बात करते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा पूरा और भी कलिंगा वॉर के बारे में, थर्टींथ रॉक एडिक्ट में लिखा गया, ये सब भी मैं डिस्कशन करूंगा। आगे देखते हैं, अशोका की जो पहली वाइफ थी दोस्तों, उनका नाम क्या था, देवी। क्या नाम था, नाम ही था देवी।
और इससे एक बेटा महेंद्र और बेटी संगमित्रा थी, जिनको थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के बाद में अशोका ने दोस्तों कहाँ भेजा था? श्रीलंका। क्यों भेजा था भाई? बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार करने के लिए। ये भी क्वेश्चन आपको पूछा गया एग्जाम में। और ये भी याद रखो, बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार नेपाल में भी जो हुआ है वो किसके टाइम पीरियड में हुआ है? अशोक के टाइम पीरियड में ही हुआ है, ठीक है। और श्रीलंका का पुराना नाम क्या है दोस्तों? सिलोन। अगली बात, और आपको याद है ना थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल अशोक ने तो कराई थी पाटलिपुत्र में, है ना। तो उसी के बाद उसने संघमित्रा और महेंद्र को भेजा। अब अशोका अपने शासन के दसवें साल कहाँ जाता है? बोध गया जाता है, यस और नो। और क्यों जाता है यहाँ पे? क्योंकि यहाँ पे नॉलेज मिला था किसको? गौतम बुद्ध को। और फिर यहाँ पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करवाता है किसका? महाबोधि टेम्पल का। याद है मैंने आपको बताया था बोध गया में कौन सा टेम्पल है? महाबोधि टेम्पल। आगे दोस्तों हम लोग बात करेंगे अपने शासन के बीसवें साल वो लुम्बिनी जाता है। क्यों लुम्बिनी जाता है? क्योंकि ये गौतम बुद्ध जी का दोस्तों क्या है बताओ? बर्थ प्लेस है, इसलिए जाता है। और ये लुम्बिनी कहाँ पर है? नेपाल में। और यहाँ पर एक बात करेंगे तो अभिलेख बनवाता है, एक इंस्क्रिप्शन बनवाता है, एक पिलर इंस्क्रिप्शन बनाता है और उसका नाम हो जाएगा रुमेंदई पिलर। क्या नाम हो जाएगा दोस्तों? रुमेंदई पिलर। ये क्वेश्चन आएगा कि रुमेंदई पिलर का रिलेशन किससे है, तो बात करेंगे दोस्तों अशोक से है। और ये कहाँ पर मिलेगा? ये बात करेंगे दोस्तों गौतम बुद्ध जी के बर्थ प्लेस पे मिलेगा। और रुमंदई पिलर में ये बताया गया कि जो किंग है अशोक, उसने लुम्बिनी के लोगों का जो टैक्स है वो सबसे कम कर दिया था, वन एट्थ ऑफ प्रोडक्शन कर दिया था। ये सबसे लोवेस्ट टैक्स है दोस्तों, इससे कम टैक्स जो है पूरे के पूरे मगध में नहीं लग रहा है, ठीक है ना। तो ये बात याद रखना, रुमंदई पिलर आपको लुम्बिनी में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर वन एट्थ जो है दोस्तों बात करेंगे वो टैक्स लिया जाएगा, क्योंकि ये गौतम बुद्ध जी का बर्थ प्लेस है। अब अशोक के जो इंस्क्रिप्शन है दोस्तों बहुत सारी जगह में मिलेंगे और जहाँ जहाँ पे बात करेंगे दोस्तों मिलेंगे अशोक के इंस्क्रिप्शन, तो समझ लो कि वहीं वहीं पर आप लोग समझ सकते हो कि अशोक का क्या होगा, आप बोल सकते हो कि राज्य रहा होगा। क्यों? क्योंकि एक्सटेंट जो है ना दोस्तों एडिक्ट का, एडिक्ट मतलब क्या होता है? एडिक्ट का मतलब होता है ऑफिशियल कमांड और ऑर्डर, मतलब जो राजा की आज्ञा है वही एडिक्ट में लिखा रहेगा, वही तो इंस्क्रिप्शंस में लिखा रहेगा। तो जहां जहां पे अभिलेख पाए जाएंगे वहां वहां पे अशोक का रूल होगा। तो अशोक के इंस्क्रिप्शंस आपको देखने को मिलेंगे नेपाल, अफगानिस्तान, बंगाल और कर्नाटक। कर्नाटक के नीचे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। एक क्वेश्चन भी आता है कि वो कौन सा शहर है जहाँ पर अशोक का साम्राज्य नहीं फैला था, तो मदुरई, जो कि कहाँ पर तमिलनाडु। याद रखना ये अशोक के अंपायर में शामिल नहीं था। आगे बात करते हैं दोस्तों, अशोक के जो एडिक्ट हैं वो किससे इंस्पायर्ड है? डोरियस, मैंने आपको बताया था ये फर्स्ट पर्शियन किंग है जिसने सक्सेसफुल अटैक किया था, है ना। साइरस ने किया था लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। और अशोक के अभिलेख दो टाइप के होते थे, एक रॉक एडिक्ट होते थे, एक पिलर। रॉक एडिक्ट मतलब क्या? जो बड़ी बड़ी जो चट्टान है उसमें लिखवा देना, और पिलर मतलब क्या, जैसे कि सारनाथ पिलर, एक पिलर बनवाना और उसके ऊपर चीज़ों को लिखवाना। रॉक एडिक्ट को दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं? शिलालेख, और पिलर एडिक्ट को हम लोग बोलते हैं स्तंभ लेख। अब कुछ इंपॉर्टेंट एडिक्ट के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं।
जैसे कि अशोक का जो दोस्तों जो सेवेंथ पिलर एडिक्ट है वो ये बताता है कि जितने भी वर्ल्ड में धर्म है ना, विश्व में धर्म है, वो सभी purity of mind and self discipline की बात करते हैं, मतलब मन की शुद्धता और अनुशासन की बात करते हैं, ठीक है। और अशोक के जितने भी अभिलेख है दोस्तों उसमें ज़्यादातर में क्या मिलेगा कि जो किंग है उसका नाम है देवनाम पियदासी। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अशोक क्या करता था अपने इंस्क्रिप्शन में क्या लिखता था, देवनाम पियदासी या फिर देवनाम पियदर्शी। तो याद रखना दोस्तों, अशोक को ही देवनाम पियदासी या फिर देवनाम पियदर्शी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ये बात याद रखना। सिर्फ एक ऐसा इंस्क्रिप्शन है जिसमें अशोक ने देवनाम पियदासी की जगह पे क्या नाम उल्लेख किया, अशोक यूज किया है। कहाँ पे, तो बता देता हूँ, ये जो माइनर रॉक एडिक्ट है ना, यहीं पर बस किंग का नाम अशोक लिखा है, बाकी हर जगह पे आपको देवनाम पियदासी मिलेगा, ठीक है। और ये जो माइनर रॉक एडिक्ट है दोस्तों वन, ये इसको मस्की में आपको देखने को मिलेगा। मस्की कहाँ पर है, कर्नाटक में। अभी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहीं पर बस किंग का नाम अशोक देखने को मिलेगा। ये आपको यहाँ पे मस्की दिखा है, ये ये मस्की है, ये देखो यहाँ पे मस्की लिखा हुआ मिल रहा है, है ना। तो मैं आप लोग को शो भी करता जाऊँगा। ये देखो यहाँ पे मस्की देखने को मिल रहा है, मस्की, ठीक है। उसके बाद दोस्तों गुर्जरा, ये गुर्जरा जो है ये एग्जाम में आता है कि भाई ये कहाँ पर है प्रेजेंट डेट में। तो गाइस यहाँ पे देखोगे आपको, ये देखो ये ये गुर्जरा, ये मध्य प्रदेश में दतिया वाला जगह है, ठीक है, मध्य प्रदेश में दतिया वाली जगह में आपको मिलेगा। निट्टूर, निट्टूर जो है दोस्तों ये रहा आपको, ये आपको केरल में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। आगे हम यहाँ पे बात करेंगे उदयगुलम, ये आपको दोस्तों आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगा। ये हम लोग बात करेंगे तो आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, आंध्र प्रदेश में, ये यहाँ पे, ठीक। आगे ये सब इंस्क्रिप्शन है जो कहाँ कहाँ मिले हैं। सन्नाटी केव्स, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जो सन्नाती केव्स इंस्क्रिप्शन है इसको क्वीन इंस्क्रिप्शन भी बोल देते हैं, ठीक है ना। ये कहाँ पे मिला है, ये कर्नाटक में दोस्तों एक जगह है कंगनहल्ली, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। क्यों, देखो यहाँ पर आपको अशोक और उसकी क्वीन दोनों की ही इमेज मिल रही है, वही है। अगर आपसे मैं बात करूँगा, ये क्वेश्चन आएगा कि कहाँ पर उनका पूरा का पूरा एक पूरा पिक्चर मिला है, तो ये आपका कहाँ पर है दोस्तों, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये आपको देखने को मिलेगा सन्नाती केव्स के अंदर में, ठीक है। और हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे तो ये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक। तो ये आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में रखना, और जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, टेंशन मत लो। चलिए आगे हम लोग दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे तो दो इंस्क्रिप्शन अभी आप यहाँ पे बहुत ध्यान से देख लो, एक है आपका धौली, एक है जगौड़ा। ये दोनों आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे, दोनों आपको मॉडर्न डे के उड़ीसा में देखने को मिलेंगे, धौली और Jagoda. Again guys these are very very important points, ठीक है। और यहाँ पर देखो एक कांधार इंस्क्रिप्शन मिल रहा है, एकमात्र ऐसा इंस्क्रिप्शन है जो दो लैंग्वेज में, ग्रीक और अरेमिक, ये भी क्वेश्चन आता है, दो लैंग्वेज वाला इंस्क्रिप्शन कौन सा है, कांधार इंस्क्रिप्शन। चलिए गाइस आगे बात करें तो ये आपको तोपारा दिख रहा है, तोपारा, तो पारा दोस्तों आज की डेट में कहाँ पर है भाई? तो पारा मैं यहाँ पे बात कर देता हूँ आज की डेट में हरियाणा, ठीक है। और दूसरा मेरठ, मेरठ में जो इंस्क्रिप्शन है वो यूपी में। तो पारा का इंस्क्रिप्शन और जो मेरठ का इंस्क्रिप्शन था इसको फिरोज शाह तुगलक, आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा दिल्ली सल्तनत में, ये कहाँ पर लेकर के आया था? दिल्ली। और उस व्यक्ति ने इसको पढ़ने की कोशिश की लेकिन ये फेल रहा। तो एक क्वेश्चन ये आता है कि कौन सा पहला किंग था जिसने अशोक के इंस्क्रिप्शन को पढ़ने की कोशिश की, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक, लेकिन फेल रहा। और कौन से इंस्क्रिप्शन को दिल्ली लेकर के आया था? तोपाड़ा और मेरठ, दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगली बात दोस्तों हम लोग यहाँ पे करेंगे, तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखो, जो अशोक का थर्टींथ रॉक एडिक्ट है, नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थर्टींथ रॉक एडिक्ट, ये दोस्तों वही धौली हिल्स में मैंने आपको उड़ीसा में शो किया था। यहाँ पर अशोक ने एक्सेप्ट किया कि मुझसे कलिंगा में बहुत बड़ा हत्याकांड हो गया है और वो मेरी सबसे बड़ी गलती थी। तो ये पॉइंट भी गाइस आप लोग को यहाँ पे ध्यान में रखना, इसीलिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ, ठीक है। अशोक ने यहाँ पे एक्सेप्ट किया। और आपसे क्वेश्चन आया कि अशोक का लॉन्गेस्ट रिटर्न इंस्क्रिप्शन कौन सा है, तो यही वाला जो इंस्क्रिप्शन है दोस्तों, ये लॉन्गेस्ट रिटर्न इंस्क्रिप्शन है, या फिर आप बोल सकते हो लॉन्गेस्ट रिटर्न एडिक्ट है, ठीक। ट्वेल्थ रॉक एडिक्ट में अशोक ने बात की जितने भी धर्म है सब बराबर हैं, और ये आपका क्वेश्चन आया था SSC JE में 2020 में, 2020 में, इसलिए इसको भी आप ऐड कर लो। फिफ्थ रॉक एडिक्ट जो है दोस्तों, उसमें अशोक ने धम्म महामात्र, धम्म महामात्र मतलब धर्म का एक अधिकारी होगा, एक ऑफिसर होगा, और ये अपॉइंट किया था अशोक ने अपने शासन के तेरहवें साल, मतलब अशोक ने अपने शासन के तेरहवें साल में एक धर्म को प्रचार प्रसार के लिए धम्म महामात्र को अपॉइंट किया था, ठीक है ना, एक मंत्री अपॉइंट किया जिसका काम ये होगा धर्म को प्रोपोगेट करना। और इसका जिक्र अशोक ने किसमें किया? फिफ्थ रॉक एडिक्ट में किया। हालांकि ये वाला पॉइंट उतना इंपॉर्टेंट नहीं आता एग्जाम में, पर ये दोनों आते हैं, थर्टींथ और ट्वेल्थ वाला। और भब्रू जो एडिक्ट है दोस्तों, है ना, यहाँ पे बात करेंगे, जो भब्रू है ये आपको, ये आपको बात करेंगे, ये इसमें तीन चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले तो ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? राजस्थान। कहाँ पे देखने को मिलेगा? राजस्थान। और इसमें शो किया गया त्रिरत्न। त्रिरत्न मतलब क्या हो जाएगा? BDS, Buddha धम्म संघ, ये इसमें शो किया गया है। और भब्रू को ही दोस्तों बैरत इंस्क्रिप्शन के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे मैं इसको हटाता हूँ थोड़ा सा तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। ये देखो, ये भब्रू इंस्क्रिप्शन है, इसी को बैरत इंस्क्रिप्शन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। चलिए, तो मेरे ख्याल से पॉइंट आपके एकदम बढ़िया से क्लियर हो रहे होंगे। तो ये कहाँ पर है? राजस्थान। अगली पॉइंट देखो, आ, अशोक का जो इंस्क्रिप्शन हुआ करता था कहाँ पे? कौशाम्बी में। उसको जहांगीर जो कि एक मुगल किंग है वो कहाँ लेकर के आ गया? प्रयागराज लेकर के आया और उसको पढ़ने की कोशिश किया लेकिन फेल हो गया। मतलब दूसरा राजा जिसने अशोक के इंस्क्रिप्शन को मूव किया और पढ़ने की कोशिश किया लेकिन फेल हुआ और इसको प्रयाग में रख दिया। और यही इंस्क्रिप्शन आगे जा करके दोस्तों किस नाम से फेमस हुआ? प्रयाग प्रशस्ति। और यहीं पर आगे किंग आएगा जिसका नाम होगा समुद्रगुप्त, और समुद्रगुप्त का एक पोएट होगा दोस्तों हरिसेन। उसने क्या किया, अशोक के अभिलेख में ही अपने राजा समुद्रगुप्त का भी जिक्र किया। तो आई थिंक पॉइंट ये वाला भी आपका क्लियर हो रहा होगा। और आगे चल करके अशोक के इंस्क्रिप्शन को पढ़ने वाला जो पहला व्यक्ति था वो एक ब्रिटिश था जिसका नाम था जेम्स प्रिंसेप, जिसने अशोक के इंस्क्रिप्शंस को रीड किया। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो सिंधु नदी के इधर, ये आपकी सिंधु नदी आपको दिख रही होगी, तो सिंधु नदी के इधर बात करें तो कौन सी लैंग्वेज चल रही थी, जो यहाँ पे स्क्रिप्ट चल रही थी वो चल रही थी आपकी ब्राह्मी, ये आप लोग याद रखो। सिंधु नदी के दूसरी तरफ दो लैंग्वेज चल रही थी, एक है आपकी ग्रीक यूनानी और दूसरी आपकी चलेगी अरामिक। अरामिक हम लोग बात करेंगे दोस्तों जो सीरिया वगैरह है उससे रिलेटेड लैंग्वेज है, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे आए थे, और ग्रीक आप लोग को जानते हो क्योंकि ग्रीक लोग जो है वो इधर ही तो आए थे ना, तो ये ईस्टर्न एम्पायर ही था जो बाद में कैप्चर कर लिया गया था। तो अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि सिंधु नदी के इस तरफ कौन है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट, और उधर कौन सा मिलेगा आपको ग्रीक और अरेमिक। और ये देखो यहाँ पर कोई इंस्क्रिप्शन इस एरिया में नहीं मिला, और यहीं पर आपको एक शहर देखने को मिलता है, कौन सा बताओ, मदुरई। यानी कि जो मदुरई है दोस्तों यहाँ पर अशोक का अंपायर जो है वो नहीं था। यहाँ तक की बात आपकी एकदम क्लियर हो जाएगी दोस्तों। चलिए, तो ये अशोक का अंपायर है, जहाँ जहाँ पर उसके एडिक्ट मिले हैं ये वही शो कर रहा है। अगली बात, अशोक के जो इंस्क्रिप्शन है उनकी लैंग्वेज क्या है, तो दोस्तों अभी मैंने आपको बता दिया था, जो सिंधु नदी के इस तरफ है ब्राह्मी और प्राकृत, और दूसरी तरफ दोस्तों हम लोग बात करेंगे अफगानिस्तान में आपको ग्रीक और अरामिक देखने को मिलेंगे। क्लियर हो जाना चाहिए। उसके बाद दोस्तों कुछ भी सिग्निफिकेंटली हुआ नहीं Mauryan Dynasty में, और इनका लास्ट रूलर था उसका नाम था बृहदत्त, और इस बृहदत्त को इसी के सेनापति ने मारा था, और इसके सेनापति का नाम था पुष्यमित्र शुंग। क्या नाम था? पुष्यमित्र शुंग, और ये एक ब्राह्मण था, है ना। अभी आगे मैं इसके बारे में बताऊंगा, पर यहाँ पर एक याद रखो, सप्तांग थ्योरी, बस आप नाम याद रखना है कभी, सप्तांग थ्योरी का जिक्र किसमें मिलता है, तो अर्थशास्त्र में मिलता है, और अर्थशास्त्र जो बुक है वो किसने लिखी थी, चाणक्य ने। बस इतना याद रखो। सप्तांग थ्योरी जो है इसको बात करेंगे, सात पार्ट्स में डिवाइड किया गया था पूरे प्रशासन को। बात करें तो जनपद हो गया आपका, मित्र हो गया, अमात्य, सब नहीं, आप बस याद रखो सप्तांग थ्योरी अर्थशास्त्र में है, और अर्थशास्त्र किसने लिखी थी, चाणक्य ने। अगली बात, और बात करेंगे दोस्तों मौर्यास के समय के कुछ ऑफिसर। एक ऑफिसर हुआ करते हैं जिसको बोलते हैं समाहर्ता। समाहर्ता, ये समाहर्ता किस चीज़ के ऑफिसर हैं? ये रिवेन्यू यानी कि राजस्व कलेक्शन के ऑफिसर हैं भैया, रिवेन्यू यानी कि राजस्व के ऑफिसर हैं। और दूसरे दोस्तों सन्निधर्ता। सन्निधर्ता ये किसके ऑफिसर हैं? ट्रेजरी। ट्रेजरी मतलब बेसिकली दोस्तों हम लोग बात करेंगे ये खजाना से रिलेटेड है, है ना, खजाना। ये पॉइंट भी आपके लिए एग्जाम में पूछा जाएगा, तो पूछा जाएगा तो आपको बताना होना चाहिए। अब अगली पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो अब अगला आ जाएगा दोस्तों शुंग डायनेस्टी, हरि साई नाथ मेरे शिरडी। तो अब शिरडी से हो जाएगा शुंग डायनेस्टी। तो शुंग डायनेस्टी का फाउंडर ही कौन था? पुष्यमित्र शुंग, ठीक है, जिसने 185 से लेकर के 148 बीसी के समय तक दोस्तों हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे तो रूल किया, तो यही फाउंडर था और ये हमारे देश का फर्स्ट ब्राह्मण वंश था, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। और पुष्यमित्र शुंग ने 183 बीसी में दोस्तों ग्रीक के राजा डेमेट्रियस को हराया था, ये भी आप लोग यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। और पुष्यमित्र शुंग के दरबार में हुआ करते थे पतंजलि। कौन हुआ करते थे? पतंजलि। और पतंजलि ने दोस्तों दो किताबें लिखी थी, एक महाभाष्य और दूसरी थी योग सूत्र। योग सूत्र में ही आप जानते हो योगा, बाबा रामदेव, समझ पा रहे होगे, ठीक है ना। और दूसरी बात जो है दोस्तों, मैं बात करूँ महाभाष्य के बारे में, तो याद होगा आपको एक किताब थी ना अष्ट अध्यायी, जो किसने लिखी थी? पाणिनि ने। तो पाणिनि की अष्ट अध्यायी के ऊपर में जो पूरा का पूरा कमेंट करते चले गए कौन? पतंजलि, और एक पूरी की पूरी बुक लिखा गई जिसका नाम है महाभाष्य। तो गाइस जितने पॉइंट मैंने आप लोग को बताए सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। और पुष्यमित्र शुंग का बेटा जो था उसका नाम था अग्निमित्र। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखना भाई, ये सब आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और यहाँ पर दोबारा से ऋग्वैदिक जो आप बोल सकते हो या फिर वैदिक सिस्टम जो है ना उसका रिवाइवल होता है, क्योंकि अभी तक क्या हुआ था, मौर्य जब बात करेंगे अशोक आ गया तो अशोक ने क्या किया, बुद्धिज्म, बिंदुसार ने जैनिज्म, सॉरी बिंदुसार ने क्या अपना लिया था, आजीविका, और चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या अपना लिया था, जैनिज्म बाद में। तो जो वैदिक सिस्टम है काफ़ी बंद हो गया था, ठीक है। तो अब यहाँ से दोबारा से वैदिक सिस्टम जो है वो चालू हो जाएगा, ठीक। तो इतनी बातें आप लोग यहाँ पे याद रख लो। और अग्निमित्र जो है मैंने क्यों पढ़ाया, क्योंकि आगे चल करके मैं आपको बताऊंगा कि जो कालिदास जी हैं वो एक किताब भी लिखेंगे मालविका अग्निमित्रम, तो उसमें इसी अग्निमित्र की कहानी है, ठीक है। ये बात भी आप लोग याद रखना। और वैदिक जो सिस्टम है उसका जो रिवाइवल है वो कब माना गया दोस्तों, तो याद रख लेना वो आपको इसी डायनेस्टी के समय को, या फिर आप बोल सकते हैं पुष्यमित्र शुंग के डायनेस्टी को ही समय को माना गया। और महाभाष्य क्या भाई, कमेंट्री है किसके ऊपर, अष्ट अध्याय के ऊपर। अगली बात दोस्तों पुष्यमित्र शुंग के बारे में यहाँ पे देख लो, जो सांची का जो स्तूप है, ठीक है ना, उसको बनवाया था किसने, अशोक ने। और इसका जो एंट्री गेट है वो पुष्यमित्र शुंग ने बनवाया। और सांची का स्तूप दोस्तों बाद में चल करके गुम हो गया था, इसको डिस्कवर किसने किया, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हो, इसको डिस्कवर किया था जनरल टेलर ने। और कब किया था, 1818 में किया था, ठीक है ना। ईयर इंपॉर्टेंट नहीं पर जनरल टेलर इंपॉर्टेंट है। और ये सांची स्तूप दोस्तों कहाँ पर आप लोग जानते हो, ये रायसेन मध्य प्रदेश में है। और बात करेंगे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। आगे बात करते हैं दोस्तों, पुष्यमित्र शुंग के समय में ही मनुस्मृति को कंपाइल किया गया। और मनुस्मृति के बारे में याद रखना, इसको अपन क्या बोल देते हैं, फर्स्ट लॉ बुक बोल देते हैं, किसकी, हिंदुओं की। फर्स्ट लॉ बुक बोली जाती है किसकी भाई, हिंदुओं की। तो ये पॉइंट भी आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना। तो इन्हीं के समय में भाई संकलन किया गया, तो एग्जाम में आ जाए तो आपको पता होना चाहिए भाई, ठीक। और इनकी कैपिटल जो है दोस्तों दूसरी वो थी विदिशा। विदिशा भी आज की डेट में कहाँ पर है भाई, एमपी में है। कौन सी नदी के किनारे, तो बेतवा नदी के किनारे, जिसको गंगा ऑफ मध्य प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। लास्ट रूलर दोस्तों इस डायनेस्टी का होता है देवभूति, और देवभूति को भी इसी के सेनापति ने मारा जिसका नाम था वासुदेव कण्वा, और वासुदेव कण्वा भी एक ब्राह्मण व्यक्ति ही है, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाएगी कण्वा डायनेस्टी, जिसका फाउंडर कौन हो जाएगा, वासुदेव कण्वा, ठीक है। ये सेकेंड ब्राह्मण डायनेस्टी है और इस डायनेस्टी का लास्ट किंग था सुशर्मन, जिसको मारा था सिमुक या फिर सिंधुक ने। और सिमुक या फिर सिंधुक कौन था, ये सातवाहन डायनेस्टी का राजा था। दोस्तों यहाँ पर हमारा खत्म हो जाएगा, बताओ क्या, मगध। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पर एक दूसरी डायनेस्टी का राजा आकर के रूल करेगा जिसका नाम क्या हो जाएगा, सिमुक या फिर सिंधुक। इतने पॉइंट आई होप दोस्तों आप लोग के क्लियर हो गए होंगे। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा सा आगे और दूसरी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कशन करना चालू कर लेते हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ। देखो क्या वो क्या रहा था ना, जैसे जैसे मौर्यास चले गए तो कोई भी एबल रूलर आया नहीं, तो लगातार ये इधर से वेस्टर्न से अटैक हो रहा था, वेस्टर्न से अटैक हो रहा था, ठीक है ना, वेस्टर्न साइड से अटैक हो रहा था, लगातार हो रहा था, ठीक है। पर अगर मैं बात करूं दोस्तों ऐसे डिवाइड करता ना तो सेलुकस निकेटर कंपायर ये मान लो, तो इसमें तो ये वेस्ट और ये ईस्ट होता ना, तो इधर इंडिया आता। लेकिन अगर मैं ऐसे बात करूं तो इस साइड से लगातार इंडिया से इंडिया पे अटैक हो रहा है फॉरेनर्स का, ठीक। तो इसी प्रकार आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पर एक कुषाण अंपायर सा बन रहा है, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, ये आपका ये पाटलिपुत्र है, ये आपका विदिशा है, ये वाला जो एरिया है छोटा सा, ठीक। यहाँ पर हम लोग बात करें तो कण्वा डायनेस्टी चल रही थी इतने में, धीरे धीरे कम होती चली जा रही है। देखो ये कण्वा डायनेस्टी चल रही है, ठीक है। और यहीं पर एक नया अंपायर बनता है जिसका नाम क्या है, सातवाहन अंपायर, जिसकी कैपिटल है प्रतिष्ठान या फिर पोटन। क्या नाम है, प्रतिष्ठान या फिर पोटन। और ये जो सातवाहन अंपायर है दोस्तों, सातवाहन अंपायर है, इन्हीं को आंध्र डायनेस्टी भी बोलते हैं क्योंकि यहीं से इनकी शुरुआत हुई थी। तो जो इन्हीं का जो फाउंडर है जिसका नाम क्या था, सिमुक या फिर सिंधुक, इसी व्यक्ति ने क्या किया था, जब मार दिया किसको, सुशर्मन को, है ना, ये सुशर्मन को, तो ये वाला जो एरिया है जो छोटा सा मगध बचा था ये भी पूरा कैप्चर हो जाएगा और यहाँ पे सातवाहन अंपायर आ जाएगा। तो थोड़ा सा सातवाहन अंपायर के बारे में पढ़ लेते हैं। सातवाहन अंपायर का फाउंडर था सिमुक, इसी कैपिटल है पोटन या फिर पैठान या फिर प्रतिष्ठान, और ये प्रेजेंट डे में कहाँ पर है दोस्तों, महाराष्ट्र, ठीक। आगे बात करते हैं, इनका जो सबसे प्रतापी राजा है उसका नाम था गौतमी पुत्र सतकर्णी। गौतमी इसकी मदर का नाम था, ठीक है ना। तो इसने अपनी मदर के नाम पे क्या नाम रखा अपना, गौतमी पुत्र सतकर्णी। और ये 106 से लेकर के 130 एडी तक, तो हम लोग अब बीसी से निकल करके एडी में आ चुके हैं, ठीक है ना, बीसी से निकल करके हम लोग एडी में आ चुके हैं। तो जो इनका सबसे प्रतापी राजा आया सातवाहनों का, वो 106 एडी में आया, ठीक है। इसको किंग ऑफ किंग्स भी कहा गया और इसने टाइटल लिया था एक ब्राह्मण का, एक ब्राह्मण का इसने टाइटल भी लिया था। और इसका बहुत ही फेमस इंस्क्रिप्शन आपको नासिक इंस्क्रिप्शन भी देखने को मिलता है भाई, है ना। ये बात भी आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना। वहाँ पर एका ब्राह्मण भी आपको देखने को मिलेगा, किंग ऑफ किंग्स की बात भी की गई, ये भी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद सातवाहन ही थे दोस्तों जिसने इंडिया में क्या चलाए थे, ग्लास कॉइन, है ना। बेसिकली दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे।
ये बेसिकली ऐसा नहीं याद रखो आप लोग, इसको यहाँ पे लेड कॉइन याद रख लेना, ठीक है ना। तो क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा भाई तो आप लोग को पता होना चाहिए। जो, जो लेड के जो सिक्के हैं वो किसने चलाए थे, इन लोगों ने सुनाए थे, और इन्हीं लोगों ने ज़मीन दान देना भी चालू किया था ब्राह्मण्स को। और सातवाहनों में जो लास्ट रूलर था उसका नाम था पुलवामी टू, ठीक है गाइस, इतनी बातें थी। तो आई होप आप लोग को ये सारी की सारी बातें क्लियर हो गई होंगी, किसी को कोई डाउट होगा नहीं। तो एक अच्छे से मैंने सेशन को करा दिया है, तो जो भी आपके डाउट होंगे आप लोग कमेंट में करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, और हम लोग इसी तरीके से मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।